अपने यूपी के दौरे के दूसरे दिन लखेंपूर खीरी पहुच्च चुकी है मालूम हो कि अभी हाल ही में हुए पंचाइच चुनाओ के दौरान एक महिला से बस सलूकी की गए उस महिला से भी कांग्रेस महासुच प्रियंका गांधी ने मुलाकात की है कि अभी है जो अनीता जी के साथ था उनका पूरा परिवार और उनके साथ इतना इस तरह से अत्याचार हुआ है किसी ने रोका ने जिस एक जिस लिए उनको बचाने की कोशिश की उनको सस्पेंट कर दिया अपने बाकी अधिकारी जो खड़े थे उनको कुछ नहीं किया प्रशासन मौन है और चुनाओ रद कर दिया जाता है अग्रास से चुनाओ होता है तो चुनाओ दौरास से क्यों क्यों नहीं हुआ है क्या इनको अधिकार नहीं है चुनाव लड़ने का क्या कोई आके दस गुंडे को लेके मार पीट करके चुनाव जीच सकते हैं कि यह हमारा लोग तंत्रा आज तो हमें यह पूछने के जरूरत है आप लोंको सवाल उठाने चाहिए पूरा विडियो है बाकाइदा सब कुछ दिखना है कि क्या हुआ है इसके साथ किस तरह से पीटा गया है किस तरह से पुलिस वाले यहीं चाहते हैं देश में यह चाहते हैं कि लोग तंत्रत की इस तरह से दजया उड़ाई जाए प्रधान मंत्री जी तारीफ कर लें प्रधान मंत्री जी आंके कहें कि पढ़ाये दिये पच्चायत के चणाव के लिए हर जिल्ह में कुछा कुछ हुआ है कहीं हिंसा हुई है कहीं बब्बभी आखे और अंसे बात करता हैं कि प्रिंगागाई इस मुलाकाथ में क्या कुछ बाद चीथी अभी जिन दोशियों के ऊपर जो कुछ कारवाई वे उससे आपनों संतोस्थ हैं और कुछ क्या आश्वाशन दिया प्रियंगा गांधी जाएगी अब देखना यह है कि अभी प्रशासन इस तरीक इस तरीके से लेता है और क्या करवाई करता हूं दोशियों पे गाजिपूर जनपत के थाना सदात अंतरगत ग्राम पंचायत मौधिया में चोरो के होसले बुलंद हैं चोरो ने खिड़की के रास्ते से इच निकाल कर करीब तीन रूंग से दरवाजे तोड़कर लाकों का समान पार किया वहीं इसको लेकर राम सरन राजभर ने बताएं कि करीब तीन लाग के जेवरात और दवा के लिए बीस हजार नगदी निकाल कर रखे थे जो की चोरो के द्वारा चुरा लिया गया वहीं सुचना मिलते ही थाना द्यक्ष रामा श्रह राय मौके पर पहुचे और आवश्यक जांश प्रक्रिया में लगे हुएं उमीद है कि जल्द ही चोरो का पता लगा लिया जाएगा प्रदेश में बढ़ती महंगाई और भष्टाचार के खिलाफ लगतर विपक्षी दल हमला वर हैं प्रदेश में बगरती कानून विवस्ता और महंगाई को रोकने के लिए ताजनगरी आकरा में राश्री लोगदल के दरजनों कारिकरताओने राश्री लोगदल के दरजनों कारिकरताओने राश्री लोगदल के दरजनों कारिकरताओने जिला द्यक्ष कुसुम चाहर के निरतरत में जिला मुख्याले पर पहुच कर जमकर नारे बाजी करते हुए व में मंहगाई के वरोध में गिया दीया जैसा कि आप देख रहे हैं महगाई चरम पर है जिस तरीके से पहर ची 짧ए इनकी जो है इतनी मकारी भी चुंटी यह इनकाहम गोर भूध कर दे जैसा कि जलाप पंचाइट चुनाम में महिलाओं का चीरा रण किया और उसके पीछे कोई कारवाई नहीं हो रही है इनको जो है उनकी जाच करानी चाहिए और उनको सक्त सक्त जो सजाद लुए कबर लखनाउ से है जहां पुलिस ने पिचास हजार के इनामे बदमाश को गिरफतार किया है बता दे कि आरोपी मैनपुरी से है जिसे गिरफतार किया है इस आरोपी पर पचास हजार के इनाम गोशित है लंबे समय से यह अपरादी फरार चल रहा था जिसके खिलाफ पचास ह आज को ग्रफतार करते हुए जेल भीज़ दिया है जबकि डीजल के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ है जैसे घरेलू बजार में डीजल की कीमत इस्थर है राश्ट्री राश्धानी दिली में पेट्रोल का भाव बढ़कर 101.84 रुपे पहुच गया वाई डीजल 97.45 रुपे प्रती लीटर बिक रहा है पेट्रोल की बढ़ती कीमते अब देश भर में उच्चितम स्थर को चू रही है भारत में करोना संक्रमन के नए मामले के स्थिती स्थर बनी हुई है अर दिन करीब 40,000 नए केस सामने आ रहे है शनिवार सुबा को स्वास मंत्राली की ओर से जारी आकडों के अनुसर पिछले 24 गंटों में 38,000 नए केस करोना के सामने आए इससे पहले शुक्रवार को 38,000 नए केस आयते वहीं पिछले 24 गंटे में 43,916 लोगों कोरोना से ठीक होए कोरोना पॉजिटिविटी केस भी 4,000,000 से जादा है एक्टिव केस इस वक्त वहीं 4,000,000 लोग अभी भी कोरोना से संक्रमे थे जनका इलाज चल रहा है काफी लंबे समय से पुलिस के साथ आग में चौली को इलकर लूट पार्ट करने वाले एक ऐसे गिरोग के सरगना को गरफतार किया है जो महिलाओं को अपना शिकार बनाया करता था बता दे कि प्रयाग राज एक्सप्रेस से करीब तीन महा पहले जोलरी और नगदी से भरे बैक को चोरी करने वाले सासी गिरोग के सरगना को जी आरपी और पी एफ की टीम ने गिरफतार कर जेल भीज दिया है बैयारोपित से करीब साथ लाग कीमत की जोलरी और पच्चिस हजार की नगदी भी बरामत की गई है यह हमारे थाने पे तेरा बटे 21 एक चूरी का अभियोग था अप्रेल महा का इसमें टूटल साड़े साथ लाग की चूरी भी थी इसमें काफी दिनों से प्रयास थे साथ लाग की टूटल जूरी रिकवर रही है इसमें हमारी पांच छे टीमें काम कर रही थी कई दिनों से और इसमें से सारा गोल्ड और जो नगदी है वो सारी रिकवर कर ले गई है इसमें पांच हजार रुपिया एक थाना केंट का अभियोग था 121 बटे 21 वो भी गाजीपूर के सैथपूर कोतवाले परिसर में बकरीद और शावन मास को लेकर अमन कमीटी की बैठक वी जिसमें सीओने बकरीद और शावन मास को लेकर दिशा निर्देश दिया है कोरोना काल के चलते इस बार बकरीद की नमाज सादगी के साथ इदगाह पर होगी मेटिंग में प्रशासन और नगर निगम स्वास्त विबाग बिजली विबाग आर पी एफ के अधिकारियों ने बहतर विवस्ताओं का आश्वासन दिया है यूपी में बेरोजगारी का सिलसला लगातार जारी है आए दिन बेरोजगारों को लेकर अभ्यरती धरना प्रदर्शन करते हैं और वही पिछले कई दिनों से सिक्षक भरती का भरती की अभिहरती प्रदेशन कर रहे हैं करीब दो सालों से अभिहरतियों का लगाता प्रदेश में प्रदेशन चल रहा है इस पूरे मामली की जानकारी आईए आपको दिखाते हैं हमारी इस खास रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश में पिछले साल बेसिक सिक्षा विभाग ने 79,000 सिक्षकों की भरती की थी पिछले कई दिनों से लखनव के SCERT यानि State Council of Educational Research and Training में पूरे उत्तर प्रदेश से खट्टा हुए अभ्यारती प्रात्मिक सिक्षक भरती की मांग कर रहे हैं इनकी दो मांगे हैं एक तो आरक्षर को लेकर ये प्रदर्शन कर रहे हैं वहीं खाली पद भरती को लेकर भी अभ्यारती प्रदर्शन कर रहे हैं पिशले साल मई में उत्तर प्रदेश सरकार ने 79,000 सिक्षक भरती मामले पर सुनवाई के दोरान सुप्रीम कोट में एक हलफ नामा दिया था इसके अलावा एक RTI के मताबिक प्रात्मिक सिक्षकों के करीब 1.7 लाग पद खाली हैं आपको बता दे किसको लेकर सिक्षक भरती के अभ्यारती आयदे कहीं न कहीं प्रदर्शन करते रहते हैं वहीं सीको लेकर 13 जुलाई को ये अभ्यारती बेसिक सिक्षा मंत्री सतिश दिवेदी के आवाज पर पहुँच गये वे मंत्री से मुलाकात करना चाहते थे लेकिन वहां मौजूद पुलिस कर्मियों ने अभ्यार्तियों को हटाना शुरू कर दिया अभ्यार्तियों का दावा है कि जब उन्होंने वहां से जाने से इंकार कर दिया तो उनके साथ पुलिस कर्मियों ने गाली गलोज भी की आकर कब तक युवा रहेंगे बिरोजकार? UP में कब तक रहेगी बिरोजकारी? क्या UP सरकार पूरी तरह है विफल? वह आरक्षित वर्ग के अभ्यारतियों का आरोप है, किसमें आरक्षड घोटाला हुआ है अभ्यार्तियों का कहना है कि OBC वर्ग को इस भर्ती में 27 फीजदी की जगह 4 फीजदी से भी कमा रक्षण मिला अभ्यार्तियों का कहना है कि 79,000 सहायक सिक्षक भर्ती के मामले में राश्टी पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपनी रिपोर्ट सरकार को भेजी है इस अंत्रिम रिपोर्ट में कहा गया है कि 5,844 सीटों का आरक्षण में अनिमित्याय हुई है रिपोर्ट में कहा गया है कि OBC वर्ग को 21 प्रतिशक आरक्षण नहीं मिला और उन्हें अपने कोटे की 18,598 सीट में से केवर 2,637 सीट ही दी गई थी हाला कि सरकार ने अब तक इस रिपोर्ट पर कोई जवाब नहीं दिया है अभ्यारतियों की मांग है कि इस भरती में राष्टि पिश्डवर्ग आयोग की रिपोर्ट को लागू किया जाए साथी जिन अभ्यार्तियों ने राश्टी पिश्टवर्ग आयोग में शिकायत दर्श कराई है उन सभी को इस भरती में शामिल किया जाए साथी उन अभ्यार्तियों को भी शामिल किया जाए जो इस मामले में हाई कोर पहुँचे है रोजगार के नाम पर राजनीती बिरोजगारी का सिलसिला लगातार जारी क्या अभ्यारती के प्रदर्शन का कुछ हो रहा है फायदा कब तक अभ्यारती करते रहेंगे प्रदर्शन अब अगर पुलिस भरती परिक्षा की बात करें तो उत्तरप्रदेश सरकार की ओर से पुलिस भरती परिक्षा का नियुक्ति पत्र जारी होने के बाद भी अभ्यारतीों का मेडिकल परिक्षण और ट्रेनिंग ना होने को लेकर प्रदेश में बवाल मचा है अभ्यार्तियों ने सोशल मीडिया पर प्रदेश सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है उन्होंने चाल चर्णों में ट्रेनिंग कराने के फैसले को दुर्भाजिपूर बताते हुए इसे दो चर्णों में समाफ्त करने की मांग की है आपको बता दे कि सिपाही भरती 2018 के अभ्यारती अपना मेडिकल परिक्षड कराने को दो साल से परिशान थे जिसमें से 49,560 सिपाही भरती के अभ्यारतियों को कुरोनाकाल में मेडिकल परिक्षड और ट्रेनिंग के लिए नहीं बुलाया गया पहले चरण में सिर्फ 14,000 सिपाहीं का चयन हुआ था वहीं दूसरे चरण में 17,360 सिपाहीं का मेडिकल परिक्षड कराया गया अगर ऐसे चलता रहा तो अभ्यारती कब तक प्रदर्शन करते रहेंगे अगर इनके प्रदर्शन से सरकार को कोई फर्क नहीं पड़ता तो फिर अभ्यारती प्रदर्शन क्यों कर रहें वहीं सरकार आए दिन कहीं न कहीं दौरा करते रहते हैं लेकिन क्या उनकी नजर इन बेरुज़गार युवा उपर नहीं जाती हैं मामले में पीछे नहीं है यहां के लोग भी कोरोना की तीसरी लहर आने से पहले आनंद उठाने में पीछे नहीं रहना चाहते लोग जिस तरह से बेख़ौफ होकर बाजार हाटों में घूम रहे हैं उससे कोरोना तीसरी लहर को बेशक दावत मिल रही है। ना मास्क ना सोशल डिस्टेंसिंग ना ही सेनिटाइजेशन क्या तीसी लहर से यूपी बच पाएगा। कोरोना को लेकर काफी चिंतित है। लगतार टीम नाइन की बैठके होती है। जिसमें बड़े से बड़े अधिकारियों को निर्देश जारी किये जाते हैं। लेकिन क्या वाकई में इन निर्देशों का पालन होता दिखाई पड़ रहा है। क्योंकि बजार हाटों की बात करें तो लोग बिना किसी डर के एक जगा भीर लगाते हैं। नहीं उनके मुँपर मास्क रहता है और नहीं तो आसपास सोशल डिस्टेंसिंग नाम की कोई चीज। ऐसे में बड़ा सवाल ये है इस तरह की लापरवाई अगर बरती जाएगी तो कोरोना के नए वेरियंट से हम कैसे बच सकेंगे। इसका जिम्मदार आकिर कौन होगा पुषासन होगा या फिर आम लोग होंगे। क्योंकि नहीं पुषासन नियमों का पालन करवा पा रहा है और नहीं लोग नियमों का पालन करना चाते हैं। ऐसे में जिम्मदार किसे ठहराये जाए। शायद लोग भूल चुके हैं कि कोरोना ने किस तरह कहर बरसाया। शमशान घाटों पर शवो की कतारे लगी थे। अस्पतालों में नहीं मरीजों को बेड मिल पा रहा था। ना अक्सीजन और नहीं इलाज। यह तस्वीरे सालों पुरानी नहीं बस कुछ महीने पहले की है। कोरोना के कहर ने लोगों को इस तरह परिशान कर दिया था कि लोग अपने घरों से बाहर निकलने में भी डर रहे थे। लेकिन जिस तरह हालातों में कुछ शुदाग हुआ वैसे ही लोगों के दिलों से कोरोना का डर भी शायद खत्म हो गया। तो ये कुछ जगाओं की तस्वीरे हम आपको दिखाया रहे हैं जिसमें आपने देखा कि किस तरह से लोग करोना की तीसरी लहर को दावत दे रहे हैं। तस्वीरे लखनव आगरा हर दोई की हैं। अगर इसी तरह की लापरवाही देखने को मिलेगी तो वो दिन दूर नहीं जब करोना की तीसरी लहर हाहा कार मचा देगी। ऐसे में ज़रूरत है कि हम सब को सतर्क रहने की और प्राइम टीवी भी आपसे यही अपील करता है कि कोरोना की तीसरी लहर को लेकर सचेत रहें। इस तरह की लापरवाही आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं वे नमास लगाये लोग घरों से बाहार निकल रहे हैं और इस तरह की लापरवाही तीसरी लहर को दावत दे रहे हैं। करना की पहली और तो दूसरी इसे लहर जाने के बाद में अनलोक हो गया है पुरा देज उसके बाद में अब ये तीसरी लहर का भी आगाज हो गया तीसरी लहर को भी अने वाली जिसमें बच्चों के लिए भी बहुत इहां नहीं कर रहा है इसको लिए लूग कितना क설े हैं यहां नीसने लॉग सब्सक्सक्राइब हुज समझाने करने लॉट वाले उसमें को मास्क है नहीं करना ज़रूरी है और इतने क्वह भाई नहीं करने चाहिए कि यह नाम है सूर्ज विछ तरह की एकी पीसरी लहर का आगा जो चुपाये दूसी लहर अभी निकलके गही है कोरुझा जाती महामारी फिर सम्कमिन महामारी का ईती जी आपने इसे लहर का जो आगाज आप में मास्क नहीं लगागा तो आप क्या खाना है मास प्लादा हुआ एक पीजियां ने लगा रखा है और अम से बात करते हैं यह बताते हैं कि इनों मास्क लगा लगा रखा और यह किस तरह नियम को सॉलो कर रहे हैं तो इसके बारे में मास लगाना चाहिए उन्होंने का है जैसे मानना चाहिए क्यों कि पहली लेर में लापरावाई दी तो दूसरी लेर में सब को पटा चंड शुगा था कि बहुत कफरनाक बीमारी है अब इस सरकार आके मास तो नहीं लगाएगी यह तो हम लोगों को सुच् कि इसके बारे में मास लगाना चाहिए कि दूरी रखनी चाहिए और गवर्मेंट तो बहुत कुछी अच्छा काम कर रही है और उसको पालन नहीं करेंगे तो इससे बड़ा तो हमारी लिए होगा नतीजा हम तो चाहते हैं कि सबी लोगों को कहें मास लगाएं और इसका पा सब्सक्राइब और इसका पालन करें दोगज की दूरी राखे और बढ़िया अच्छे तरह अपना पीने का द्यान दे सेनाटाज करें और जो गवर्मेंट का पालन उसका सब का द्यान रखते हैं तो यह हमारे साथ एक भाई ऐसे मौजूद थे जो कि जन्होंने मास्क पहल पालन की कर रहे थी तो आपने तस्वीरे देखी कि किस तरह से लोग एक बार फिर लापरवाह होते जा रहे हैं यही लापरवाही तीसरी लहर को एक बार फिर दस तक देगी लिए तो जरूरत है आपको का करोना प्रोटोकॉल का पालन करें और साथ-ई-साथ क्यूंकि सारी जिम्पताई सरकार की नहीं होती है तो सोशल डिस्टेंसिंग मास्क और सेनिटाइजर का प्रेयोग करते रहे हैं फिलाल के लिए बस इतना ही फिराज दिर होंगे स्वस्त रहिए सतर करहिए और देखते रहिए प्राइम टीवी झाल